क्या आपने कभी सुना है कि दो लड़कियां पुलिस थाने पहुंचकर समलैंगिक विवाह की अनुमति मांगती हैं? जी हां, राजस्थान के पाली जिले के जैतपुर थाने में एक ऐसा ही अनोखा मामला सामने आया जिसने सभी को चौंका दिया। आइए जानते हैं इस दिलचस्प कहानी के बारे में जो प्यार, दोस्ती और समाज के बंधनों को चुनौती देती है। पाली जिले के जैतपुर थाना क्षेत्र में दो युवतियां पुलिस के समक्ष समलैंगिक विवाह की अनुमति मांगने पहुंची। ये दोनों लड़कियां एक ही गांव की रहने वाली हैं और उनकी गहरी दोस्ती धीरे धीरे प्यार में बदल गई। 20 वर्षीय लड़की और उसकी 25 वर्षीय सहेली अक्सर एक दूसरे के साथ घंटों बिताती थी और उनकी इस गहरी दोस्ती को प्यार का नाम मिल गया। लेकिन जब उन्होंने घरवालों से इस बारे में बात की तो उन्हें कोई समर्थन नहीं मिला। थाने में पहुंचकर उन्होंने पुलिस के सामने विवाह की अनुमति के लिए प्रार्थना पत्र पेश किया। पुलिस ने उन्हें समझाने की कोशिश की, लेकिन दोनों लड़कियां अपने फैसले पर अड़ी रहीं। ऐसे में पुलिस ने उन्हें पाली सखी सेंटर भेजा, जहां उनकी काउंसलिंग की गई। सखी सेंटर में 3 राउंड की काउंसलिंग के बाद दोनों लड़कियां अपने अपने घर लौटने के लिए राजी हो गईं। काउंसलिंग के दौरान उन्होंने स्पष्ट किया कि वे शादी का फैसला टाल रही हैं, लेकिन किसी और के साथ भी अब घर नहीं बसाएंगी। वे अपने दम पर कामयाब होकर अकेले जिंदगी जीने का संकल्प लिया। इस फैसले से परिजन, पुलिस और सखी सेंटर के प्रबंधन ने राहत की सांस ली।
जब हमारे पास आई उस समय दोनों की स्थिति ये थी कि भाई हम दोनों साथ रहना चाहते हैं और साथ ही रहेंगे और शादी करना चाहते हैं। और रात को हमारी समझाइश हुई, 3 घंटे तक लगातार इनको समझाने का प्रयास किया और सुबह वापस सुबह से कंटिन्यू हम समझाइश कर रहे हैं। उसके बाद अभी इनकी स्थिति ये है कि अभी ये अपने माता पिता के साथ जाने के लिए एग्री है।
सखी सेंटर की प्रभारी देवी बामणिया ने बताया कि रविवार की शाम से लेकर सोमवार की दोपहर तक कभी साथ तो कभी अलग अलग बैठाकर काउंसलिंग की गई। लड़कियों ने बताया कि उनके घरवाले उन्हें नहीं समझते और वे एक दूसरे को बहुत अच्छी तरह समझती हैं। वे साथ रहकर एक दूसरे का सहारा बनना चाहती हैं। केस वर्कर सोनिया जोशी, कुंती बाला और गीता देवी ने 3 राउंड की समझाइश के बाद सोमवार की दोपहर को दोनों लड़कियों को वापस उनके घर भेजने के लिए मना लिया। यह मामला 16 जून को सामने आया था, जब दोनों लड़कियां थाने पहुंचकर अपनी शादी की इच्छा जाहिर की थी। थानेदार से कहा कि वे एक दूसरे के बिना नहीं रह सकती और इसलिए उनकी शादी करवा दी जाए, लेकिन अंततः समझाइश के बाद उन्होंने अपने फैसले को टाल दिया। local18 के लिए पाली से हेमंत लालवानी की रिपोर्ट।